जय सिव संकरमित्रों मैं आप सभी का हरीश फांडे आज आप मकर रासी वालों के लिए एक नई वीडियो लेकर के आया हूँ और ये वीडियो है भावतिक सुक्र समरिद्धि के कारक सुक्र के रासी परिवर्तन के संदर्भ में तो इस वीडियो में आप सभी बने रहिएगा ये वीडियो इंपोर्टेंट है क्योंकि इस बार सुक्र और मंगल की युति बनने जा रही है तो इस युति का आपके उपर क्या प्रभाव पड़ेगा ये जानना बहुत आवस्यक है वीडियो शुरू करने से पहले एक आवस्यक सुचना दे दूँ कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आप मेरे वाट्स अप नंबर पर मैसेस करें मेरा वाट्स अप नंबर है 8540096730 यह नंबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा ठीक है मित्रों तो चलिए विशागी करते हैं शुरूवात देखिए मित्रों 30 माई 2023 को भावतिक सुक्समृद्धी के कारक ग्रह सुक्र करकरासी में प्रवेश करने जा रहे हैं जहां प्रवेश 7 जुलाई 2023 तक रहेंगे अब सुक्र कौन है सुक्र भावतिक सुकों के कारक है सुक्र जिसकी कुंडली में अच्छे होते हैं, उसका जीवन सुक्सुविधाओं से संपन होता है और सुक्र जो पुरुस हैं उनके लिए इस्त्री सुक का कारक है और जो इस्त्रियां हैं उनके लिए पुरुस सुक का कारक है शुक्र मान सम्मान है, शुक्र अच्छा होता है तो मान सम्मान मिलता है, शुक्र सुख सुविधा है, शुक्र अच्छा होता है तो सुख सुविधाएं मिलती है, इसके वीपरित अगर सुक्र खराब हो जाए, तो न इस्त्री सुख मिलता है, न इस्त्रियों को पुरुष जीवन में सुक सुविधाओं के लिए बहुत महनत बहुत प्रयास करना पड़ता है यौन रोग हो जाते हैं गुप्त रोग हो जाते हैं और उसे व्यक्ति जहलता रहता है सुक्र के खराब होने के फल स्वरूप या सुक्र पर किसी पाप ग्रह की दृष्टी पड़े तो उस सुक्र, सुक, सुविधा, रोमांस है और मंगल क्या है उर्जा है तो इसका मतलब सुक, सुविधा और रोमांस को मंगल की उर्जा मिल गई तो इस मामले में तो आप मकर रासी वालों को एडवांटेज मिलने वाला है इसमें कोई डाउट नहीं है और क्या-क्या और तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि फाइनली यह सुक्र मंगल की जोड़ी क्या रंग लाने जा रही है तो चलिए वीडियो मूल विशय पर आते हैं वीडियो को लेकर देखिए मित्रों सुक्र आपकी रासी से सप्तम भाव में प्रवेस करने जा रहे हैं सप्तम भाव होता है वैवाहिक सुक्सुविधा का भाव वैवाहिक सुखों का भाव साजेदारी का भाव तो जाहिर सी बात है कि सुक्र जब सप्तम भाव में आएंगे तो आपके वैवाहिक जीवन में खुसियों की सौगात ले करके आएंगे इसमें कोई डाउट नहीं है जीवन साथ जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा, जीवन साथी आपके मन की भावनाओं को आपके कहने से पहले समझ लेगा और जीवन साथी के साथ काफी अच्छी अंडर स्टेंडिंग बनेगी, माफ खीजेगा मित्रों लाइट चली गई लेकिन ये वीडियो मैं रोकोंगा नह और तलाक होने जैसा डर लग रहा था, तो ये मामला अब टलता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, प्रेम प्रसंगों में सफलता मिलने के लिए ये गोचर बहुत ही सुभ है, मित्रों, प्रेम प्रसंगों में अच्छी खासी सफलता मिलेगी, रोमान्टिक लाइफ तो ब अफेयर की शुरुवात होई है तो उसमें आपको सफलता मिलती हुई दिख रही है आपका प्यार परवान चड़ेगा इसमें अच्छा है अब नौकरी पेशा लोगों के लिए ये गोचर थोड़ा सा नेगेटिव भी है पॉजिटिव भी है नेगेटिव का मतलब यह है कि अ आपके कारस्थल पर आपके सहकर्मियों से आपके रिलेसन अच्छे रहेंगे इसमें कोई डाउट नहीं है ठीक है और साजेदारी की बात अगर करूं पार्टनर्शिप की बात करूं तो पार्टनर्शिप में जो लोग बिजनस करते हैं उनके लिए यह गोचर मिलने जा रही है ऐसा मैं देख रहा हूँ हाँ एक बात है कि स्वास्थ के लिहाज से यह गोचर कुछ समस्या आपको दे सकता है खास तोर पर पेट की समस्या यूरीन की समस्या यूरीनरी ट्रेक इनिफेक्षन किडिनी की प्रावलम इस तरह की थोड़ी समस्याएं आपको आ सकती है इस गोचर में अतह इस मामले में आपको सावधान रहने की आवज सकता है चुकी सब्तम भाव मारक होता है तो इस मामले में चुकी नीच का मंगल भी वहाँ बैठा है तो पेट से समस्या देगा आपको थोड़ी सावधानी रखनी है ध्यान से आपको चलना है ठी आप प्रतिदिन दुर्गा मा की फोटो के सामने धूप दीब जला करके दुर्गा चालिसा का पाठ कीजिये, ये तो हो गया सुक्र के लिए और मंगल के लिए आपको क्या करना है, मंगल के लिए अगर कोई मंगल वार के दिन आपको बंदर मिल जाएं तो उन्हें गुडचन बान का पाठ हनुमानाश्टक का पाठ इस प्रकार से आप कीजिए आपको लाब मिलेगा ठीक है और सुक्रमंगल की ये जोड़ी आपको सफलता के सिखर पर ले जाएगी तो आपने श्चिंत रहिए ये गोचर आपके लिए बढ़िया है मित्रों और जाते जाते एक बार फि 96730 यह नंबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा डारेक्ट कॉल न करें मैं सेस करें मित्रों तो मैं चलता हूं मित्रों जय से उसंकर